नमस्कार मित्रो उरुषी चिंदन चेनल मा आपनू आर्दिक श्वागत करवामा आवे छे। नमस्कार मित्रो उरुषी चिंदन चेनल मा आर्दिक श्वागत करवामा आवे छे। तो एमा पन केवामा आवे छे। मदूर में अंत्रायसे पवत्तू अथाद। इस्वार मारा मुख मां मध्वो एटले के हूं हमेशा मिठू बोलू। मदूर्वानिना प्रवावती चेरी नाकमन फेर उची करीने डोलवाल लागे छे। अनन मत्रमुग्द थाईने एकच्तान पर उभूर है छे। अने पोत्तानी सतंत्रता पन खोई देचे। मेगनों मदूर्व गर्जन चामणिने मोर पन मस्त थाईने पिछा फेलावीने नुर्तिय करचे। कोईलनों मिठू वाज कोणा मनने नती मुई लेतो। जे मिठू बोलेचे तेनी आसपास मदमाक्योनी जेम अनेक लोकों गेराई वरेचे। कडवू बोलनारी थी बदा दूर भागेचे। मेठू बोलनारी श्त्रियों पड़िवारने स्वर्ग बनावी देचे। तो बीजी बाजू कडवू बोलनारी श्त्रि तेनामा बीजा अनेक गुणो वहाचत्ता। कर ने नडक बनावी देचे। दरेक नारियों ये पाड़ो शीयों साथे सबंद राखवा पड़े। तथा अनेक स्वजनों साथे हरी मनिने रेवू पड़ेचे। मीठू बोलनारी श्त्रि पोताना मदूर भाणी द्वारा सत्रुने पाण मित्र बनावी देचे। एक लेखी काई साचुच के लख्यूचे के जेड ते सुंदरता वेवार कुसरता गड़कामा नीपुणता वगेरेने स्त्री ना गूण मानवामा आवियाचे। एवी जिरित वाणीनी मदूरता पाण स्त्री जाती नो एक विशिष्ट गूण चे। बाहिय सब गष्णों सामे जंजमता रेवाने कान पूडुष कठोड होई सके। परन्तु जो स्त्री कठोड होई तो तेना विजा बदा गूण डखाई जायचे। जो मिठास नावोई तो तेनो सोंदरिय वस्त्रो आपूशन मदूच तूच बनी जायचे। मदूरता जेवो उत्तम संगाल नथी। तेना जेवो कोई विर्त चिंतक नथी। क्रोध समान आपनो कोई सत्रू नथी। सतो गूण वधार नी मदूरता नी उत्पत्ति थाय। जे जा सतो गूण नो अभाव होई त्यां कलह नू राज्य होई। मदूरता पोता नी चाले बाजु एक सुन्दरता मुन महक वातावन पेदा करी देचे। ते वातावन ने प्रसंद करी देचे। मिठू बोलनार दड़ेकने प्याडो लागे चे। मदूरता एक इश्वरिया गूण चे। कोई प्माण देवी देवतावने ध्यान्ति चूओ। दड़ेक मूरती तत्ता चित्रने माध्धुरिया बडेदू चूवा मले चे। जे प्रसंद तत्ता सरस्ताती पड़ी पुर्णा होईचे। जाने के ते देवी देवीना रद़ेमा मान्नाव मात्र माटे सानव भूती औने प्रेमनी धाड़ाव वही रही जाये चे। एद देवी मूरतीन मा आपनने जे सुदर्ता तता आकशन अनुबवाय चे। काना तेम्नामा डायली सतो गोणी बावज छे। हिंदू तत्वग्नानी वे लोकोने पेना अपा माटेते चित्रो तथा मुर्तियोंने सद बावनानु केंद्र बनाविय। ज्योर्ज रेसले लख्यू छे के धर्मो अने पोणिया कोई पोण मनुष्यना रदधैमा रहला प्रमार मा आच्छे। तेनी एक मात्र पडिक्षा एचे के तेना ती उच्च कोटिनी सात्विक सुन्दर अने सरस्वावनाव केटला प्रमार मा वही रही चे। सामाजिक अने व्यक्तिकत बन्ने प्रकार ना जीवन मां मदूरता एक देविय अभिपूती छे। तेने चरित्र अने वेवार मां उतारवाती अनेक प्रकार ना लाब थायचे। जेनी सात्ये वेवार करवं मां आवे छे, तेने अनेक वेवार करनार ने पोताने एम बनने पक्सोनी मदूर ना कारणे आनन अने सन्तोस मर चे मदूर भुलवा ना कारणे अनेक दुखी संतप्त रोगी वगेरेने आनननो अनुबू थाय चे रण मां ज्यां सहज पन पाणी के बिनास होई, त्यां उलक्षो तथा घरो उगी निकरे छे, एजरी ते जे मानसना मुख मां सवबाव मां तथा वेवार मां मदुर्ता होई छे, तेनी आसपा समेशा तेना मित्र तोड़े वड़ता होई छे, जे बिजाने आनन प्रेम मदु सवबाव राखवाज छोई आपने समाज नू अंग छिए, आपने वेवार मां मदुर्ता राखवानो आदेश आपयो छे, मिठ्व बोलो, मिठ्व बोलनानी साथे रहो, जे मदुर्ता राखे छे, तेना माटे बदा पोताना बनी जाये छे, घी जेवी शुवारी औने मद जेवी मिठ्वानी बोलू, जे मिठ्वानी ना महत वने समझी ले छे, ते बदेश सफ़र थाईच, एक बिजा साथे मदुर्ता रहो, मिठ्वानी बोल्वाती कलह गटेचे आने प्रेम वदेचे, याद राखो के बिजा प्रते मदुता राखवातीच, तमने सूख मर्षे मिठ्व बोलनारों तथा सद वेवार करनार पाडोसियो, मित्रों तथा नागरिकों मां अजर आत्मिता वदेचे, ते थी तमें बिजा लोकुने जेटलो प्रेम आपसो, तेमनी मुश्केलियो दूर करवामां मदद कर्षो, एटलोज तमारी आत्मितानों विकास थतो जसे आपनी उपेक्सा साथी थायचे, तमें एकला केम पड़िगयाचो, आनू कारण एछे के तमें बिजाओ प्रत्य साचा मनती प्रेम राकता नती, तेमनी समस्याओमा रस लेता नती, तेमना प्रत्य उदासिन रहोचो, बिजाओना तियां पुत्र जन में प्रमोशन के जाओनी साथे उठता बेठता नती, याँ सुधी आविश्वार्ती निती नव, तमें त्याग नहीं करो, याँ सुधी समाज अतरती, तमने सहयोग नहीं मडे, तती बदानी साथे मदूरता तता आत्मिता थे हमिशा मरता रेवू जोई, जैगुर्देव, जैगुर्णी सेथे जाओनी साथे हमिशीी नहीं दोजी करो, थे पर ठ information में गनी प्रहन विएज़ोग kimchi